हम पढ़ रहे थे बच्चों Htet के लिए, उसमें आज हमें नया चैप्टर स्टार्ट करना है, COORDINATION COMPOUND। चैप्टर रहेगा इंपॉर्टेंट, कई टॉपिक मतलब जो टीजीटी के लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे वहाँ पे अंडरलाइन कर दिया जाएगा कि ये चीज़ यहाँ पे इंपॉर्टेंट है। और बेसिक आपको समझने के लिए मतलब एक बेस तैयार करोगे पूरा चैप्टर तभी समझ में आएगा, तभी शायद वो टॉपिक भी समझ में आए, ठीक है। पीजीटी के लिए तो आप सबको पता है कि काफ़ी बातें मतलब जो है पूरा चैप्टर ही मोस्टली क्या रहता है इंपॉर्टेंट, क्योंकि वो कहीं से भी टॉपिक उठा सकता है, ठीक है। फिर भी जो मतलब पूछे गए हैं पहले मतलब क्वेश्चन जहाँ जहाँ से उठाए गए हैं उसको तो हम बहुत ध्यान से पढ़ते ही हैं, ठीक है। अभी हम स्टार्ट करते हैं, क्या पढ़ना है, COORDINATION COMPOUND। COORDINATION COMPOUND क्या होते हैं, जैसे आयनिक कंपाउंड होते हैं, कोवेलेंट कंपाउंड होते हैं, ऐसे ही COORDINATION COMPOUND भी होते हैं जहाँ पे कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनता है। कोऑर्डिनेट बॉन्ड कैसे होता है कि भाई एक तो कंप्लीटली अपने इलेक्ट्रॉन डोनेट कर देता है, एक उसको ले लेता है, ठीक है। दोनों इलेक्ट्रॉन एक ही तरफ से दिए जाएंगे, एक उसको क्या कर लेता है, एक्सेप्ट कर लेता है। यहाँ पे एक्सेप्टर कौन होता है बच्चों, यहाँ पे मेटल इलेक्ट्रॉन लेता है। वैसे तो आपने हमेशा क्या देखा है, मेटल को डोनेट करते हुए देखा है, यहाँ पे मेटल क्या करता है, एक्सेप्ट करता है। और जो अपने लोन पेयर डोनेट करता है, लोन पेयर जो डोनेट करे उसको क्या बोलते हो आप, लेविस बेस बोलते हो। क्या बोलते हो, लेविस बेस। और जो लोन पेयर को एक्सेप्ट करता है वो लेविस एसिड होता है। तो जो अपने लोन पेयर यहाँ पे दे रहा है, ठीक है, COORDINATION COMPOUNDS में जो लोन पेयर देता है वो होती है लिगेंड्स। क्या होती हैं, लिगेंड्स होती हैं। जैसे आपने सुना है एच टू है, वो भी एक लिगेंड है, या आपने सीओ को सुना होगा, ये न्यूट्रल लिगेंड है। अमोनिया को आपने सुना होगा, ये अपने क्या है, लोन पेयर को क्या कर देते हैं, डोनेट कर देते हैं। सीएन को सुना होगा या एनओ टू को सुना होगा, एनओ थ्री को सुना होगा, ये सारी लिगेंड्स हैं। और इनको आप क्या बोलते हो, इनको आप बोल दोगे फिर लेविस बेस बोलोगे। और लेविस एसिड क्या होते हैं, जो उसको एक्सेप्ट कर लेंगे, और वो कौन होंगे, मेटल होंगे। अच्छा ये बताओ मेटल ऐसा क्यों कर रहे हैं बच्चों? मेटल इसीलिए कर रहे हैं कि वो नेक्स्ट जो स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन है, जो नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन है, उसको क्या कर पाए, अचीव कर पाए, जिसको आप इफेक्टिव एटॉमिक मतलब जो नंबर है, ठीक है ना, उससे भी हम वो निकालते हैं कि भाई जितना ज्यादा, जैसे मान लीजिए आप सोडियम की कॉन्फ़िगरेशन लिखते हैं, नॉर्मल लिख रहे हैं अभी तो, ठीक है, सोडियम की लिख रहे हैं तो आप लिखते हैं टू एट वन लिखते हैं। तो जैसे ये एक यहाँ से चला जाएगा, इसीलिए वो डोनेट करता है कि वो किसके पास आ जाए, अपनी जो नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन है उसको अचीव कर ले, ठीक है। पर जो अपने ट्रांजिशन एलिमेंट्स जो होते हैं बच्चों, वो क्या करते हैं, पीछे वाली अपनी जो नोबल गैस है उसको अचीव नहीं करना चाहते। जैसे ये अगर ये और आठ इलेक्ट्रॉन लेता तो और आगे वाली नोबल गैस के पास पहुंच जाता, पर ये जो अपने क्या है ट्रांजिशन एलिमेंट है, ये नेक्स्ट जो नोबल गैस होगी उसकी तरफ जाना पसंद करेंगे। इसी वजह से दस दस बारह बारह इलेक्ट्रॉन भी ये क्या कर लेते हैं, एक्सेप्ट कर लेते हैं, क्योंकि इनको नेक्स्ट किसके पास जाना है, जो अपनी नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन है, ताकि ये क्या हो पाए, स्टेबल। तो इसी वजह से इनको आप क्या बोल देते हो, लेविस एसिड बोलोगे, जो एक्सेप्ट करता है, ठीक है।
अब देखो कि जो लिगेंड्स होती हैं भाई, जैसे एक तो सेंटर एटम होगा जो बता दिया लेविस एसिड के जैसे बिहेव करेगा, लिगेंड्स होंगी वो लेविस बेस के जैसे बिहेव करती हैं। अब जो लिगेंड्स होती हैं वो भी अलग अलग तरीके की हो सकती हैं बच्चों, ठीक है। उससे पहले एक आपको COORDINATION COMPOUND और डबल सॉल्ट में थोड़ा सा आपको पता होना चाहिए क्या होते हैं। COORDINATION COMPOUND अगर आप उनको देखो, डबल सॉल्ट का क्या होता है, एक सॉल्ट है दूसरा सॉल्ट है, उसको नॉर्मली कंबाइन कर दिया जाता है, ठीक है। अगर आप इन, इसको पानी में डिसॉल्व करोगे तो सारे अपने आयंस में टूट जाएगा। जैसे एक नॉर्मल लिखें कि भाई NaCl है और साथ में MgCl वाला है, इन दोनों को इसमें पानी में डिसॉल्व करोगे तो सारे आयंस में ये ब्रेकडाउन हो जाएगा, पर ऐसा COORDINATION कंपाउंड्स में नहीं होता है। जैसे मान लीजिए यहाँ पे कोई भी कॉम्प्लेक्स लिखा हुआ है, ठीक है ना, कोई भी जैसे ये एग्जाम्पल लिखा हुआ है, तो ये अपने आयंस में नहीं टूटेगा, ये कंपाउंड ऐसे का ऐसे रहेगा जैसे ये बना हुआ है, ये अपनी आइडेंटिटी नहीं छोड़ता है, ठीक है ना, जैसा था वो वैसे ही रहने वाला है, आयंस में ब्रेकडाउन नहीं होने वाला, ठीक है। फिर हम बात कर रहे हैं किसकी, जो डेंटिसिटी है उसकी बात कर रहे हैं। डेंटिसिटी का मतलब क्या है कि वो कितनी तरफ से मतलब जो क्या है, जो लिगेंड है वो इलेक्ट्रॉन को डोनेट कर सकती है। जैसे अगर आप इसको देखें, ये कौन सी है, EDTA, EDTA है, ठीक है। EDTA बताओगे क्या होता है और मतलब किस तरीके की ये लिगेंड है, हेक्साडेंटेट है, मतलब छह जगह से क्या है जो डोनेशन है वो कर सकती है। तो डेंटिसिटी है कि कितनी जगह से डोनेशन किया जा सकता है, ठीक है ना, बोलो। तो इसको है इथाइलिन डाइअमीन टेट्रा एसीटेट, इसको बोला जाता है बच्चों EDTA को, EDTA ethylene diamine tetra acetate. देखो चार जगह से तो ये एसीटेट से देने वाला है और ये नाइट्रोजन के ये दो लोन पेयर, तो ये हेक्साडेंटेट है। और जो दो जगह से देगा वो क्या है, बाइडेंटेट, जैसे EN उसमें आता है इथाइलिन डाइअमीन, ठीक है ना। ये नाइट्रोजन से यहाँ से देगा और ये तो तीन जगह वाला है वैसे, ठीक है। जैसे ऑक्सोलेट मान लीजिए, ये इथाइलिन डाइअमीन है, तो तीन आ गया बच्चों, तीन जगह से जाएगा, एक नाइट्रोजन, दो नाइट्रोजन से, क्योंकि ये कुछ ऐसे है, देखो ये कुछ ऐसे लिखा हुआ है अपना, ये N है, फिर यहाँ पे भाई C H two, C H two और यहाँ पे एन एच टू, और वो कितने हैं, टू टाइम्स हैं, मतलब ये पूरा जाएगा, दो तो ये नाइट्रोजन देंगे और एक ये, ठीक है। हम बात कर रहे थे इथाइलिन डाइअमीन की, एक ये नाइट्रोजन देगा और एक ये वाला नाइट्रोजन, ये कैसी है, ये बाइडेंटेट है या डाइडेंटेट आप बोल सकते हो, या इसको ऑक्सलेट, इसको ओ एक्स से रिप्रेजेंट किया जाता है ऑक्सलेट को। ये अपना जो ऑक्सैलिक एसिड होता है जो टमाटर में होता है, ठीक है ना, वो होता है, ठीक है। ये नेगेटिव आ जाएगा, एच हट, हट जाएगा, ये नेगेटिव, ये कैसी है, बाइडेंटेट है, इसको डेंटिसिटी बोलते हैं। फिर बात आती है चिलेट की। चिलेट वो होते हैं जो क्या बना लेते हैं, रिंग बना लेते हैं, और जो भी रिंग बनाता है ना बच्चों, वो नॉर्मल जो कॉम्प्लेक्स होगा उससे ज्यादा स्टेबल होगा। ये स्टेट में एक बार पूछा गया था कि भाई मान लीजिए एक तो आपके पास नॉर्मल कॉम्प्लेक्सेस हैं, जैसे ये अभी ऊपर हमने देखा था कि भाई यहाँ पे लिखा हो एफ ई और यहाँ पे सी एन सिक्स है और यहाँ पे फोर नेगेटिव लिखा है, एक तो ये कॉम्प्लेक्स है। पर एक में क्या लिखा है कि भाई एफ ई है और यहाँ पे ई एन और इसका ये लिख दिया गया है यहाँ पे थ्राइस, तो ये कॉम्प्लेक्स ज्यादा स्टेबल होगा क्योंकि यहाँ पे रिंग फॉर्मेशन होती है, ठीक है। जो भी बाइडेंटेट है, ट्राइडेंटेट है या हेक्साडेंटेट है, ये रिंग बना सकती है और उसी को आप चिलेशन बोलते हो, ठीक है, वो उसको ज्यादा स्टेबिलिटी बना देता है। तो रिंग क्या हो जाती है, स्टेबल हो जाती है, इसी वजह से वो स्टेबल भी ज्यादा हो जाएंगे कॉम्प्लेक्सेस, ठीक है। फिर एम्बीडेंटेट क्या होता है, एम्बी मतलब दोनों, जैसे आप एम्फोटेरिक बोलते हो, एम्फो मतलब दोनों, बेसिक भी और एसिडिक भी। यहाँ पे एम्बीडेंटेट है कि क्या है, एक ऐसा लिगेंड जो दो साइड से दे सकता हो पर एक समय पे एक ही साइड से इलेक्ट्रॉन डोनेट करेगा, मतलब पॉसिबिलिटी है दो जगह से दे सकता है पर एक टाइम पे एक ही जगह से इलेक्ट्रॉन डोनेट करने वाला, उसको बोलते हो आप एम्बीडेंटेट लिगेंड। जैसे आपने यहाँ देख र-, आप देख रहे हो एन ओ टू मान लीजिए ये है नाइट्रो, एक तो ये एक बार किसे दे दे एन से और एक बार किसे डोनेट करे ऑक्सीजन से, तो इसको बोलते हो आप एम्बीडेंटेट लिगेंड। या फिर आप आइसोथाइ मतलब थायोसाइनेटो में बोलो या फिर थायोसाइनेटो में बोलो, इसमें क्या है कि भाई एक बार तो सल्फर से दे सकता है या फिर वो नाइट्रोजन से दे सकता है, ठीक है। फिर बात आती है कोऑर्डिनेशन नंबर की। देखो कोऑर्डिनेशन नंबर एक तो, अ, मतलब कैसे कैलकुलेट कर लेते हैं लोग कि मान लीजिए ये लिखा है एफ ई, यहाँ पे ये सी एन और ये सिक्स टाइम्स है और यहाँ पे फोर नेगेटिव है, तो ठीक है, यहाँ पे ये जितना लिखा हुआ है नंबर उतना ही कोऑर्डिनेशन नंबर हो जाता है, यहाँ तक तो ठीक है। तब मोनोडेंटेट लिगेंड है तो ये नंबर गिन लो, वही उसका कोऑर्डिनेशन नंबर है। पर बाइडेंटेट में या और कोई डेंटेट लिगेंड हो गई तो वहां आप ऐसे काउंट करके नहीं बता सकते, क्योंकि मान लीजिए कॉम्प्लेक्स लिखा है सी ओ है और यहाँ पे ई एन है और इसका थ्राइस है और ये थ्री पॉजिटिव है, ठीक है, तो आप ऐसे कैलकुलेट नहीं करके बता सकते। यहाँ पे तीन लिखा हुआ आप कह दो कि इसका कोऑर्डिनेशन नंबर तीन है तो ये गलत बात है। कोऑर्डिनेशन नंबर क्या होता है कि जितने नंबर ऑफ बॉन्ड बने हुए उसको आप क्या बोलते हो, उसका कोऑर्डिनेशन नंबर। जैसे इसकी स्ट्रक्चर अगर आप देखो तो ये कुछ ऐसे दिखाई देने वाला है कि भाई यहाँ पे ये ई एन लिख देते हैं, ठीक है, फिर यहाँ पे भी ऐसे ई एन मिलेगा और यहाँ भी ये ई एन, ठीक है। तो देखो बॉन्ड कितने बने हुए, छह, तो इसका कोऑर्डिनेशन नंबर छह है। तो नंबर ऑफ बॉन्ड जितने होते हैं जो मेटल बना रहा है वही क्या होता है, उसका कोऑर्डिनेशन नंबर होता है। एक चीज आपको कॉम्प्लेक्सेस में क्या ध्यान रखनी है बच्चों, जो क्लोरोफिल होता है उसमें सेंटर जो एटम, क्योंकि वो भी कॉम्प्लेक्सेस है, COORDINATION COMPOUND है, तो क्लोरोफिल में होता है मैग्नीशियम। कौन होता है, मैग्नीशियम। अगर आप बी ट्वेल्व में देखें जो विटामिन होता है वहां पे कौन होता है, वहां होता है कोबाल्ट। बात समझ में आ रही है, क्या होता है, कोबाल्ट। और हीमोग्लोबिन में कौन होता है, आयरन। और जो पानी की सफाई की जाती है ना, जो हार्डनेस और उसके करने के लिए वहां पे यूज किया जाता है ई डी टी ए, जो अभी बात कर रहे थे, E D T A, ethylene diamine tetra acetate. तो ये कुछ बातें ध्यान रखनी है। और जो कैंसर की दवाई के लिए जो कॉम्प्लेक्स यूज किया जाता है सिस्प्लेटिन, जिसको हम बोलते हैं, क्या बोलते हैं, सिस्प्लेटिन, ये भी ध्यान रखना पूछा गया है, ठीक है।
फिर आपको क्या पता होना चाहिए बच्चों, ये तो आपको लिगेंड्स का तो पता लग गया, और कुछ न्यूट्रल और ये पता होना चाहिए कि भाई एच टू है जो अमोनिया है ये कैसी है, न्यूट्रल लिगेंड्स होती हैं, ठीक है। और आपको पॉलीहेड्रॉन, कोऑर्डिनेशन पॉलीहेड्रॉन का मतलब होता है जो स्पेशल जो अरेंजमेंट जो होती है बच्चों उनकी, मतलब स्पेस में जो अरेंजमेंट होती है लिगेंड्स की, उसको आप क्या बोल देते हो, कोऑर्डिनेशन पॉलीहेड्रॉन, ठीक है। और ये जो आपका ये दिखाई दे रहा है, ठीक है, ऐसे जो आप ये ब्रैकेट बंद कर रखा है, इसको आप क्या बोल देते हो, कोऑर्डिनेशन स्फीयर बोलते हो, ठीक है। क्या बोल देते हो, कोऑर्डिनेशन स्फीयर आप इसको बोलते हो। और अगर इसके बाहर जो आयन लिखा जाएगा ना, मान लीजिए यहाँ पे कोई भी Cl लिख दिया या Br लिख दिया, कोई भी आयन जो आपको दिखाई पड़ेगा उसको आप क्या बोलते हो बच्चों, काउंटर आयन उसको बोलते हो। क्या बोलते हो, काउंटर आयन, ठीक है। बोलो कोई दिक्कत है इस बात में? जैसे एक एग्जाम्पल लिख के दे देते हैं, भाई ये CO है और यहाँ पे आपने ले लिया अमोनिया, ठीक है, ये NH3 और कितने टाइम, सिक्स टाइम्स, और बाहर लिख दिया गया है ब्रैकेट के Cl3, ठीक है। तो ये पूरा क्या है, ये जो ब्रैकेट में है ये तो है कोऑर्डिनेशन स्फीयर है, ये लिगेंड है, ये मेटल है, और इसको आप क्या बोलोगे, काउंटर आयन बोलोगे, ठीक है, बोलो। और ये जो पूरा का पूरा जो सामान है, ठीक है, इसको आप क्या बोल देते हो, कोऑर्डिनेशन स्फीयर या एंटिटी, दोनों एक ही बात है, कोई अलग बात इसमें नहीं है। फिर है होमोलेप्टिक और हेट्रोलेप्टिक क्या होता है, मतलब होमोलेप्टिक कॉम्प्लेक्सेस और हेट्रोलेप्टिक कॉम्प्लेक्सेस, ये यहाँ पे भी लिखी हुई है टर्म्स। होमो मतलब जहाँ सेम लिगेंड होती है, कॉम्प्लेक्स में क्या हो, जहाँ पे सेम लिगेंड हो, जैसे यहाँ सेम लिगेंड है। हेट्रोलेप्टिक कॉम्प्लेक्सेस में जहाँ पे देखो अमोनिया भी है और अंदर कौन सी लिगेंड है, वो क्लोरीन भी है, तो इसको आप क्या बोल देते हो बच्चों, हेट्रोलेप्टिक बोल देते हो, ठीक है। फिर आपको क्या निकालना आना चाहिए, कोऑर्डिनेशन नंबर जो है वो कोऑर्डिनेशन नंबर बोल रहे हैं, ऑक्सीडेशन नंबर आपको निकालना आना चाहिए। जैसे इसका निकालते हैं भाई सी ओ एन एच थ्री और ये सिक्स टाइम्स और यहाँ थ्री पॉजिटिव है। ध्यान से सुनो एक बात को, ये लिगेंड कैसी है, न्यूट्रल है, बोलो न्यूट्रल है। तो अगर आपके कॉम्प्लेक्स में न्यूट्रल लिगेंड है तो जो उसके ऊपर चार्ज लगा हुआ है वही सेंटर जो एटम है उसका ऑक्सीडेशन नंबर होगा। बोलो बात समझ में आ गई। पर अगर जैसे इसकी बात आप करो, यहाँ पे तो एक तो न्यूट्रल वाली है और एक जिसपे चार्ज है वो भी है, ठीक है। अब यहाँ पे देखते हैं कि यहाँ कैसे निकालोगे, भाई ये सी एल टू और यहाँ पॉजिटिव है, ठीक है। अच्छा पॉजिटिव का यहाँ लगाने का मतलब आप समझ रहे हो, यहाँ पॉजिटिव क्यों लगाया गया है, इस बात को भी समझो। जैसे आपके पास एच टू एस ओ फोर है, ठीक है, आ, या फिर आप चलो एच टू एस ओ फोर ही है आपके पास, ठीक है। आप इसमें से एक एच बाहर निकालो, आप इसको कैसे लिखोगे, या दोनों एच बाहर निकालोगे, इसको लिख देते हो एस ओ फोर टू नेगेटिव। इसका मतलब ये नेगेटिव चार्ज आने का मतलब होता है कि भाई यहाँ से कोई पॉजिटिव गया हुआ है, और पॉजिटिव चार्ज आने का मतलब क्या होगा कि भाई यहाँ से कोई नेगेटिव गया हुआ है, ठीक है। इतनी बात समझ में आ गई।
इतनी बात आ गई ना समझ में। अब हम गिनते हैं टोटल नेगेटिव चार्ज कितना है। दो नेगेटिव तो यहाँ से आया होगा बच्चों, दो नेगेटिव तो यहाँ से आया होगा। ये कोई चार्ज या वैलेंसी कुछ शो करता ही नहीं है क्योंकि जीरो है और न्यूट्रल लिगेंड है और एक सीएल शो करेगा, तो टोटल कितना हो गया, थ्री नेगेटिव हो गया। ये एक अब क्या हो जाएगा, क्योंकि मैंने इस चार्ज को भी गिन लिया, गिन लिया कि नहीं गिन लिया, तो अब टोटल कितना है, थ्री नेगेटिव, तो मेटल को उसको न्यूट्रल करने के लिए कितना वो चाहिए, थ्री पॉजिटिव, तो इसका ऑक्सीडेशन क्या हो गया, इसकी ऑक्सीडेशन जो नंबर है वो हो गई इसकी प्लस थ्री, या ऑक्सीडेशन स्टेट इसकी हो गई प्लस थ्री। बोलो इतनी बात समझ में आ गई है आपको। तो ये आपको ये जरूर पता होना चाहिए कि भाई इनमें से मतलब न्यूट्रल कौन सा है और ये कौन सा है, ये सब कुछ आपको पता होना चाहिए। फिर मान लीजिए जैसे भी आपके पास लिगेंड्स आती हैं, ठीक है, नोमेनक्लेचर के लिए लिगेंड्स मान लीजिए आपके पास है एच टू ओ है, ठीक है, या फिर आपके पास एन एच थ्री है, या आपके पास सी एन है, ठीक है, तो आप इसको, या फिर आपने ये भी तो है क्लोरीन है, या फिर फ्लोरीन है, आयोडीन है, ब्रोमीन है, तो आप क्या करते हो, जैसे सी एन है तो आप ओ लगा देते हो पीछे, साइनो आप उसको बोलोगे, ठीक है, क्या बोलोगे, साइनो बोलोगे। और सी एल को क्या बोलोगे भाई, आप बोल दोगे, या तो आप इसको क्या बोल दो, क्लोरो या क्लोराइडो आप इसको बोल सकते हो, क्या बोल सकते हो, क्लोराइडो आप इसको बोलोगे, क्या बोलोगे, क्लोराइडो, फ्लोराइडो, आयोडाइडो या फिर ब्रोमाइडो, ठीक है। अगर आपके पास एन ओ टू नेगेटिव है, क्या है एन ओ टू यहाँ पे नेगेटिव चार्ज है, ये नाइट्रो हो जाता है, क्या हो जाता है बच्चों, नाइट्रो हो जाता है। और अगर ऑक्सीजन की साइड से दिया जाता है ओ एन ओ टू, इसको आप क्या बोलते हो, नाइट्राइटो बोलते हो, क्या बोलते हो, नाइट्राइटो। और अगर कैसा है आपके पास एन ओ थ्री नेगेटिव है, इसको क्या बोल देते हो, नाइट्रेटो, क्योंकि ये नाइट्रेट आयन होता है ना, तो इसको क्या बोल देते हो, नाइट्रेटो, ठीक है। और ये क्या है, नाइट्रो सिंपल, क्योंकि एन से दिया जा रहा है और यहाँ पे ऑक्सीजन से दिया जा रहा है, तो इसको क्या बोल देते हो, नाइट्राइटो, ठीक है, क्या बोल देते हो, नाइट्राइटो, ठीक है। इतनी बात समझ में आ रही है, मतलब पीछे ओ लगाना है, ठीक है, पीछे मतलब जो भी आप लिगेंड्स का नाम दे रहे हो उसके पीछे आपको सिंपल किसकी साउंड आ जाती है, पीछे ओ की जो साउंड है वो आ जाती है, जैसे साइनो हो गया, ठीक है, फ्लोराइडो हो गया, क्लोराइडो हो गया, तो ऐसे आपको कुछ लिगेंड्स के नाम रखने हैं, ठीक है। अच्छा, पानी का कैसे रखने वाले हैं आप, पानी को बोल दोगे एक्वा, ठीक है, क्या बोल दोगे, एक्वा बोल दोगे। और आपके पास जो क्या है एन एच थ्री है, इसको आप क्या बोल दोगे, अमीन बोल दोगे, सिंपल, क्या बोल दोगे, अमीन बोल दोगे, पर डबल एम आ जाएगा, वैसे भी डबल एम ही आता होगा, है ना, अमीन यहाँ पे आ जाएगा। और अगर C H three N H two है तो मिथाइल अमीन आप इसको बोल दोगे, न्यूट्रल वालों का ऐसे ही आपको नाम रखना है। और अगर एन ओ है, सिर्फ क्या है एन ओ, तो इसको नाइट्रोसाइल बोलते हैं, सी ओ है तो कार्बोनिल इसको बोला जाएगा, इसका नाम ऐसे ही रखना है, इनमें कुछ मतलब गड़बड़ करने की जरूरत हमें है ही नहीं, ठीक है। पर आपके पास है ऑक्सोलेट है, ठीक है ना, ये वाली लिगेंड आपके पास है, ठीक है, इसको क्या बोलोगे, ऑक्सोलेटो बोलोगे, ठीक है, क्या बोलोगे, ऑक्सोलेटो आप इसका नाम दे दोगे। या फिर एक आपके पास आती है ग्लाइसिन वाली, ठीक है। इसको आप कैसे बना, मतलब इसका नाम कैसे रख दोगे, ग्लाइसू, ग्लाइसिनेटो आप इसका नाम रख दोगे, ठीक है। एक आपके पास ईडीटीए वाली है, ठीक है, इथाइलिन डाइअमीन बोलोगे उसको तो इथाइलिन डाइअमीन टेट्रा एसीटेट। बात समझ में आ गई ना? तो ये आपको कुछ, अच्छा इथाइलिन डाइअमीन टेट्रा एसीटेटो आप उसको लिखोगे, एसीटेट बोला मैंने सिर्फ, है ना, ओ लगा देना क्योंकि पीछे ओ लगा देना, तो एसीटेटो आप उसका नाम रखने वाले हो, ठीक है। और जो अपने पास ई एन है, जो न्यूट्रल है ना, उनके पीछे ओ नहीं लगाना, जिसके पास चार्ज है ना बच्चों उसी के ऊपर लगाना है, और कहीं आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है। बोलो बात समझ में आ गई? अब एक दो का नाम लिख के आप दिखा देना, और जो नाम है ना उसमें कोई आपको स्पेस नहीं छोड़ना है। पहली बात तो क्या नहीं छोड़ना है, कोई भी स्पेस नहीं छोड़ना है। जैसे आप लिखो, आपको लिखना है नाम सी ओ एन एच थ्री और यहाँ पे सिक्स है और ये क्या है बच्चों, सी एल थ्री है, ठीक है। इसका नाम आपको लिखना है। सबसे पहले आप किसका नाम लिखते हो, जो लिगेंड है उसका नाम लिखते हो, तो क्या है, हेक्सा अमीन, ठीक है, हेक्सा अमीन, ठीक है, लिखते जाओ, hexa amine cobalt. Oxidation state बताओ कितनी है, ये कितना है माइनस थ्री, तो ये कितना होगा प्लस थ्री हो जाएगा, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, हेक्सा अमीन कोबाल्ट थ्री क्लोराइड। जो पीछे ये होता है ना बच्चों, जो पीछे वाला जो काउंटर आयन होता है, इसका नंबर आपको नहीं बताना होता कि ये थ्री क्लोराइड है या ये फोर क्लोराइड है या टू क्लोराइड है, यहाँ कुछ भी आएगा ना, जैसे यहाँ एस ओ फोर भी होता तो यहाँ आप सल्फेट ही लिखते, ठीक है। चाहे मैं इसको दस बार लिख दूं ये सल्फेट ही रहेगा। जैसे ये तीन टाइम क्लोरीन था ना, फिर भी आपने इसको क्लोराइड ही बोला है, तो हेक्सा अमीन क्या आ जाएगा, फिर कोबाल्ट जो ऑक्सीडेशन स्टेट है फिर वो लिखोगे, फिर क्लोराइड लिख दोगे, ऐसा कुछ आपको लिखना है। बोलो बात समझ में आ गई? और मान लीजिए यहाँ पे लिगेंड्स जो हैं वो अलग अलग आ जाएं, ठीक है भाई, मैंने एन एच थ्री भी ले लिया, ठीक है भाई, ये तीन टाइम ले लिया, यहाँ सी एल भी आ गया, बी आर भी आ गया, ऐसे कुछ आ गया, तो आपको अल्फाबेट ऑर्डर का यूज करना है, ठीक है। किसका, अल्फाबेट का यूज करना है भाई। पहले अमीन आती है या फिर अमीन आता है, फिर अपने पास सी आएगा, मतलब क्लोरो लिखोगे, फिर बी, फिर अपना मतलब अच्छा ब्रोमो, पहले मतलब अमीन आ जाएगा, फिर ब्रोमो आएगा, फिर क्लोरो आएगा, ठीक है। अल्फाबेट आपको यूज करना है, उसके ऑर्डर के हिसाब से आपको बताना है, ठीक है। चलो एक दो आप अभी और कर देना, यहाँ पे लिखते हैं, उसका नाम आप बताना मुझे। सीओ है, एन एच थ्री है, और यहाँ पे आपके पास फोर टाइम्स, यहाँ पे एच टू ओ है, और ये आपके पास आ गया बी आर, और यहाँ है एन ओ थ्री और ये टू टाइम्स, ठीक है। पहले चार्ज काउंट कर लो कितने पे, देखो एक नेगेटिव तो यहाँ से आएगा, दो नेगेटिव यहाँ से आएगा, टोटल तीन नेगेटिव, तो पॉजिटिव कितना आ जाएगा प्लस थ्री। नाम लिखते हैं अभी। टेट्रा अमीन क्या है, टेट्रा अमीन हो जाएगा, टेट्रा अमीन फिर क्या आ जाएगा एक्वा, देखो ये भी ए से और एक्वा भी ए से, पर उसमें क्यू आता है बाद में, तो एक्वा हो जाएगा, ठीक है। फिर आ जाएगा ब्रोमाइड, ठीक है, या सॉरी ब्रोमाइड नहीं ब्रोमाइडो है ना, ब्रोमाइडो, ठीक है, ये लिख लेना ब्रोमाइडो। फिर थ्री, और इसको आप क्या बोल देते हो सीधा नाइट्रेट। बात समझ में आ गई ना। अच्छा यहाँ पे इसका नाम आप जरूर बताना, एक तरीके का ये भी होता है कि निकल है यहाँ पे और यहाँ आपको लिखा गया है सी एन आई, एक मिनट, ये सी एन और ये फोर टाइम्स है, ठीक है, और बाहर लिखा गया है यहाँ पे के फोर, ठीक है। देखो अगर आगे कोई भी मेटल लगा हुआ होता है, ब्रैकेट के बाहर कोई भी मेटल लगा हुआ होता है, चाहे वो दो बार हो, चार बार हो, पचास बार लिखा गया हो, सबसे पहले तो मेटल का ही नाम लिखोगे, पोटेशियम आ जाएगा, पूरा नाम लिखोगे पोटेशियम, ठीक है। फोर थ्री कुछ नहीं करना है, ऐसे नहीं लिखना कि भाई फोर टाइम्स पोटेशियम है, आपको नहीं करना है। फिर क्या आपको किसका नाम लिखना है, आपको लिखना है फिर जो आपके पास लिगेंड्स हैं उनका नाम आपको लिखना है, ठीक है। कौन सी है, टेट्रा क्या है, साइनो, आप इसको बोलोगे टेट्रा साइनो, और देखो अब यहाँ निकल नहीं लिखेंगे, निकलेट लिखेंगे, टेट्रा साइनो निकलेट मतलब पोटेशियम टेट्रा साइनो निकलेट। अब ये एट वर्ड कब आता है, तब इस स्फीयर के बाहर कोई मेटल हो ना बच्चों, स्फीयर के बाहर कोई मेटल हो तब ये ऐसे लिखा जाएगा, ठीक है। अच्छा इस मेटल को हटा देंगे, इस मेटल को हटा देंगे तो यहाँ अपने स्फीयर पे कौन सा चार्ज आ जाएगा, नेगेटिव। तो भी आप ध्यान रखना कि कहीं आप वहां को, वहां भी आपको जैसे कोबाल्टेट ऐसे वर्ड यूज करना पड़ सकता है, क्योंकि इस नेगेटिव यहाँ आने का मतलब है कि कोई ना कोई यहाँ पे जो मेटल है चार्ज के रूप में वो रहा होगा। पर आपको कंडीशन देखनी पड़ेगी कि भाई हो सकता है कि वो सारा चार्ज कौन है, सिर्फ मेटल शो कर रहा हो, बाहर कोई आयन हो ही ना, ठीक है ना, वो चीज भी आपको ध्यान रखनी पड़ेगी, ठीक है। यहाँ पे आपका क्या है, जो कोऑर्डिनेशन मतलब जो क्या था कंसेप्ट अपना नोमेनक्लेचर वाला था, वो नॉर्मल सा मतलब खत्म हो गया। एक बार आप मतलब पढ़ लेना, दो तीन एग्जाम्पल आप कर लेना, आज तक पूछा नहीं गया है ना, तो अपना टीजीटी वाले में पूछा गया ना आपका पीजीटी वाले में पूछा गया है, ठीक है। आइसोमर वाले से बच्चों अच्छे से क्वेश्चन पूछे गए हैं, किसे आइसोमर वाले से अच्छे से क्वेश्चन पूछे गए हैं। दो तरीके से शो करता है, स्टीरियो आइसोमेरिज्म है जिसमें ज्योमेट्रिकल होता है और ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म होता है। स्ट्रक्चर वाले में यहाँ से क्वेश्चन टीजीटी से भी पूछे गए हैं और पीजीटी से भी पूछे गए हैं, और मतलब मैक्सिमम हर पेपर में क्वेश्चन आया है यहाँ से। कौन कौन सा लिंकेज है, आयनाइजेशन है, कोऑर्डिनेशन है और सॉल्वेट है। लिंकेज में देखो बच्चों क्या होता है, लिंकेज वाले में मान लीजिए आपको कोई भी यहाँ पे क्या दे रखा हो, कॉम्प्लेक्स दे रखा हो, आपकी जो मर्जी आप जिसको मानना चाहें। जैसे यहाँ पे हम लिख देते हैं भाई क्रोमियम और H two O five times, और यहाँ पे मैंने लिख दिया एस सी एन, ठीक है, और ये यहाँ पे दो पॉजिटिव। तो यहाँ पे देखो ये एम्बिडेंटेट लिगेंड है, लिंकेज मतलब यहाँ से अब की बार तो सल्फर से अटैच है, फिर अगला अगर यही कॉम्प्लेक्स में लिख दूं सब कुछ लिख के, पर यहाँ पे एन सी एस लिख दूं तो यहाँ पे लिंकेज का फर्क आ गया बच्चों, यहाँ से तो एस से अटैच था पर दूसरे वाले में क्या हो गया एन से, तो यहाँ पे कौन सा मतलब अपना आइसोमेरिज्म प्रेजेंट हो गया, लिंकेज आइसोमेरिज्म हो गया है। और आयनाइजेशन में क्या है बच्चों, आयनाइजेशन में आयन का फर्क पड़ता है, किसमें, आयनाइजेशन में आयन का। जैसे आपके पास कॉम्प्लेक्स क्या है, आपके पास कॉम्प्लेक्स है बच्चों प्लेटिनम, या आप सीओ से ही लिख लीजिए, सीओ एन एच थ्री, ये फाइव टाइम्स यहाँ पे है, फिर आपके पास बी आर है और यहाँ पे एस ओ फोर है, ठीक है। अब दूसरा कॉम्प्लेक्स ऐसे लिख दिया जाए आपको एन एच थ्री और यहाँ पे फाइव, अंदर लिख दिया जाए एस ओ फोर और बाहर लिख दिया जाए बी आर. भाई इन दोनों में कौन सा आइसोमेरिज्म है, ये है आयनाइजेशन, क्योंकि तब आप इस जो ये कॉम्प्लेक्स है आप इसकी आयनाइजेशन करोगे ना, तो इस वाले में तो जो काउंटर आयन है ना सिर्फ उसकी आयनाइजेशन होती है, काउंटर आयन की आयनाइजेशन होती है, तो इसमें तो एसओ फोर निकलने वाला है और दूसरे वाले में बी आर, तो इसको आप आयनाइजेशन आइसोमेरिज्म बोलोगे, ठीक है। लिंकेज वाला क्लियर हो गया, आयनाइजेशन वाला हो गया। अब अगर आप बात करो सॉल्वेट की, यहाँ पे बच्चों पानी में डिफरेंस होता है, किसमें, पानी में। देखो पानी में डिफरेंस कैसे, एक आपको है आपके पास सी आर एच टू ओ यहाँ सिक्स टाइम है और बाहर आपके पास जो आयन है वो है सी एल थ्री, ठीक है। फिर दूसरा कॉम्प्लेक्स आपको लिख के दे दिया सी आर एच टू ओ, यहाँ पे फाइव टाइम्स लिख दिया, फिर अंदर एक सी एल और बाहर लिख दिया सी एल टू और एच टू ओ, ये कॉम्प्लेक्स लिख दिया गया है। इसमें और इसमें देखो किसका डिफरेंस है, पानी का डिफरेंस आ रहा है भाई। पहले यहाँ पे कितने थे, छह थे, अब की बार कितने हो गए, यहाँ पे पांच हो गए हैं और एक पानी बाहर चला गया है। तो जहां पानी का डिफरेंस ऐसे आता है तो उसको आप बोल देते हो सॉल्वेटेड या हाइड्रेटेड आइसोमेरिज्म, ठीक है। अब कोऑर्डिनेशन वाले में अगर आप देखो, किसमें बच्चों, कोऑर्डिनेशन वाले में एक बार दिखा देते हैं, उसमें नहीं तो बहुत बड़ा लिखना पड़ेगा हमें। कोऑर्डिनेशन वाले में देखो एक बार क्या है, इस पूरे कॉम्प्लेक्स को देखो, ये डबल कॉम्प्लेक्स है वैसे तो, यहाँ पे सी आर मेटल है सेंटर, यहाँ पे कोबाल्ट है, ठीक है, क्या है कोबाल्ट, और यहाँ पे अमोनिया लिगेंड ले रखी है और यहाँ पे आ, मतलब साइनाइड ले रखा है। अगर मैं इसका उल्टा कर दूं, क्या कर दूं इसका उल्टा, जैसे कोबाल्ट पे तो लगा दे अमोनिया, जैसे कोबाल्ट के पास पहले क्या थी, अभी साइनो थी, मैंने क्या लगा दिया अमोनिया, और क्रोमियम के पास क्या लगा दे साइनाइड, मतलब कि लिगेंड बदल दें, क्या कर दें उनको, आ, मतलब अपोजिट कर दें, जो पहले था उससे अपोजिट, तो ये हो जाएगा आपके पास कोऑर्डिनेशन आइसोमेरिज्म, ठीक है। फिर एक चीज बहुत ध्यान से समझना बच्चों, आपके पास जो स्टीरियो आइसोमेरिज्म है उसमें अगर आप बात करें, आपके पास जो क्या होता है अपने पास टेट्राहेड्रल जो होता है, वो कभी भी सिस और ट्रांस आइसोमेरिज्म नहीं दिखाता है। सिस और क्या है, ट्रांस आइसोमेरिज्म टेट्राहेड्रल वाला नहीं दिखाता है। जो अपने पास स्क्वायर प्लेनर होता है वो सिस और ट्रांस दिखाता है। वो क्या है, सिस और ट्रांस दिखाता है, पर वो अपने पास जो ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म होता है वो नहीं दिखा पाता। क्यों? क्योंकि यहाँ पे सिमेट्री होती है बच्चों। जैसे मैंने एक प्लेन लिया, ठीक है, प्लेन मतलब प्लेन आप जिससे हम कट कर सकें, ठीक है, ऐसा प्लेन, या आप एक क्या ले लो, चक्कू ले लो, ठीक है। तो आप क्या करोगे, यहाँ से उसको काटते जाओगे, मतलब कि आप ऐसे कुछ समझो भाई, यहाँ ऐसे बॉल रखी हुई है, ठीक है, बात समझ में आ गई। और यहाँ से हम क्या करें, इन बॉल को काटते जाएं, ये बीच में से क्या करती होती जाएंगी, ये कटती जाएंगी, ठीक है ना। यहाँ से आप इनको, ये वाला प्लेन नहीं लेना है, कैसे लेना है भाई, कुछ ऐसे करके और इसको बिल्कुल सीधा का सीधा यूं काटते जाना है, ठीक है। एक एटम तो भाई ऐसे बच जाएगा, एक नीचे एटम कट जाएगा, फिर एक ऊपर वाला, एक नीचे वाला। तो यहाँ पे प्लेन है तो ये ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म शो नहीं कर सकता। कौन, अपना जो स्क्वायर प्लेनर होता है वो। फिर आपको एक क्या ध्यान रखना है, अपना जो ऑक्टाहेड्रल होता है वहां तो प्रेजेंट होता है, कौन, सिस और ट्रांस भी होता है, ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म भी प्रेजेंट होता है, वहां दोनों चीजें प्रेजेंट होती हैं। एक आपको क्या चीज ध्यान रखनी है बच्चों, आपको ध्यान रखना है, एक होता है आपके पास फेशियल आइसोमेरिज्म, ठीक है ना, जिसको एक फैक आइसोमेरिज्म बोलते हो और एक मर आइसोमेरिज्म बोलते हो, मर, ठीक है, फैक और मर, फेशियल और मेरिडियोनल दो होते हैं। फैक वाले में क्या होता है कि मान लो आपके पास ये मेटल है, यहाँ भी Cl लिगेंड लगा दी गई, यहाँ भी Cl और यहाँ भी Cl, ठीक है, और यहाँ NH3, यहाँ NH3 और यहाँ NH3। एक फेस पे, एक इस फेस पे तीनों एक जैसी लिगेंड है, इस फेस पे एक जैसी लिगेंड है, तो ये फैक आइसोमेरिज्म होता है। पर अगर क्या हो कि भाई यहाँ पे Cl आ गया, यहाँ NH3 आ गया, ठीक है, यहाँ फिर Cl आ गया और ये NH3 आ गया, ये NH3 आ गया और यहाँ Cl, यहाँ कोई फेस नहीं बना, यहाँ किसी का फेस नहीं बना, तीन लिगेंड एक साथ तो नहीं आई, इसको बोल देते हो आप मेरिडियोनल आइसोमर, ठीक है। इतनी बात समझ में आ गई, जैसे ये यहाँ पे दिखा रखा है, ठीक है, ये फेस बन गया, यहाँ पे एक फेस बन गया, तो ये हो जाता है फैक आइसोमेरिज्म या मेरिडीओनल आइसोमेरिज्म, ठीक है, बात समझ में आ गई बच्चों। फिर आपको कुछ पढ़ना है, जो वर्नर जो थ्योरी है वो आपको पढ़नी है, ठीक है, वर्नर जो थ्योरी है वो पढ़नी है। वर्नर ने बच्चों एक्सप्लेन किया था पहले जो अपना COORDINATION COMPOUND जो था वो उन्होंने स्टडी किया था, ठीक है, COORDINATION COMPOUND उन्होंने पढ़ा और फॉर्मूला बताया कि ये फॉर्मूला भाई कैसे बनने वाला है, ठीक है। जैसे मान लीजिए, और उन्होंने एक प्राइमरी वैलेंसी की बात की और सेकेंडरी वैलेंसी की बात की। प्राइमरी वैलेंसी होती है आयनाइजेबल, कैसी होती है बच्चों, आयनाइजेबल। जैसे आप लिख देते हो ना भाई सी ओ एन एच थ्री, और ये जो बाहर होती है ये आयनाइजेबल है, आयनाइज हो जाती है, ठीक है। और जो सेकेंडरी वैलेंसी होती है बच्चों, ये कोऑर्डिनेशन नंबर होता है, जो अपना अंदर ये होते हैं ना, ये जो होती है भाई यहाँ पे छह है, तीन है, दस है, कितने हैं, वो क्या हो जाती है, सेकेंडरी वैलेंसी होती है। ये कोऑर्डि और ये क्या है, आयनाइजेबल नहीं होती है।
और ये ज्योमेट्री डिसाइड, ये ज्योमेट्री में आता है, मतलब कि ऑक्टाहेड्रल बनेगी, टेट्राहेड्रल बनेगी, ये बताएगा, पर ऐसा कौन नहीं बताने वाला, प्राइमरी वैलेंसी ऐसा नहीं बताने वाली, ठीक है। अब देखो कॉम्प्लेक्सेस में क्या है और क्या क्वेश्चन पूछा जाता है, वही हम डायरेक्ट बात करेंगे। जैसे आपको भाई ये लिख के दे दिया, ठीक है, और वो आपसे पूछेंगे यहाँ पे भाई AgCl के कितने मोल यूज होने वाले हैं, कॉम्प्लेक्स लिख के दे दिया, ये कैसे लिख के दिया है भाई, आप क्या लिखोगे भाई CO, और ये छह ही अपने क्या बनाने वाला है भाई, बॉन्ड बनाने वाला है। छह अमोनिया दे रखे हैं, मैंने छह के छह लिख दिए और तीन Cl रख देंगे बाहर, ठीक है। तो ये जो काउंटर आयन है ना, जितने काउंटर आयन है भाई, जितने Cl हैं उतने भाई Ag के कितने क्या है मोल यूज हो जाएंगे। AgNO3 होता है वैसे तो बच्चों यहाँ पे, तो क्या बन जाएगा AgCl। कितने AgNO3 लगेंगे, तीन लगेंगे क्योंकि तीन Cl यहाँ पे हैं। फिर दूसरे कॉम्प्लेक्स में देखो क्या है आपके पास है CO, और देखो इसने अब की बार पांच अमोनिया दिए हैं, पर मुझे तो टोटल कितनी लिगेंड चाहिए अंदर, छह चाहिए, तो यहाँ पे पांच अमोनिया लिख देंगे। एक अंदर क्लोरीन लाना पड़ेगा क्योंकि टोटल जो ऑक्टाहेड्रल ही बनेगा, कोई और ज्योमेट्री नहीं है हमारे पास। तो यहाँ पे आ गया Cl, फिर यहाँ बाहर लिख देंगे Cl2। अब बताओ ए, जो अपना AgNO3 के कितने मोल बन मतलब यूज होंगे और कितने AgCl बनेंगे, दो मोल AgCl यहाँ पे बन जाएगा। फिर यहाँ पे चार आ गए तो चार यहाँ कर देंगे और दो Cl यहाँ पे, सिर्फ एक ही Cl बचेगा, तो एक ही AgCl बनने वाला है, ठीक है। तो अगर तीन बनते हैं तो येलो कलर हो जाता है, दो है तो पर्पल बन जाता है और ये ग्रीन बन जाता है। अच्छा, ये क्वेश्चन और कैसे पूछा जाता है यहाँ पे बच्चों, ये इंपॉर्टेंट है, टीजीटी भी पीजीटी भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, पूछे गए हैं। मान लीजिए कुछ ऐसे दे रखा है और ये आपके पास ये सिक्स टाइम है, बाहर Cl लिखा हुआ है तीन। पूछेगा आयन बताओ कितने, अगर इसको आपने पानी में डाल दिया तो ये आयन कितने बना के देगा। ये पूरा एक आयन बनता है, ये पूरा का पूरा बच्चों एक आयन बनता है, ठीक है। और बाहर कितने चले जाएंगे, तीन है ना, तीन Cl, तो टोटल कितने हो गए चार, एक आयन तो ये और तीन ये, चार यहाँ पे बनेंगे, ठीक है। अगर यहाँ पे होता, जैसे यहाँ पे दो Cl हैं, एक अंदर Cl होती, तो एक तो ये पूरा ये आयन बनता और दो इसके, टोटल तीन आयन बनते। तो ये आयन वाला क्वेश्चन भी आपसे पूछा जाता है, किसमें, जो वर्नर वाली थ्योरी है। इसमें ये दो ही इंपॉर्टेंट थे, एक तो AgCl के मोल भाई कितने मतलब बनेंगे, या ये पूछ सकते हैं AgNO3 यहाँ पे कितना यूज होने वाला है। दोनों ही बात अपने आप में क्या रहती हैं, इंपॉर्टेंट रहती हैं, ठीक है। फिर आपके पास जो है VBT theory आती है, फिर एक आती है आपके पास क्रिस्टल फील्ड स्प्लिटिंग थ्योरी, जहां पे आपको CFSE और ये सब कुछ निकालना आना चाहिए, ठीक है। अब देखो कुछ टर्म है यहाँ पे जो आपको बहुत अच्छे से यूज करनी आनी चाहिए।
देखो अगर देखो हाइब्रिडाइजेशन sp3 है, सबको पता है टेट्राहेड्रल होगा, डी sp2 है स्क्वायर प्लेनर होगा, sp3d है ट्राइगोनल बाइपिरामिडल होगा, sp3d2 है ऑक्टाहेड्रल होगा। और ये क्या होता है, ये आउटर कॉम्प्लेक्स होता है और अंदर वाला डी यूज होता है तो ये इनर कॉम्प्लेक्स बनता है, ठीक है। अब फिर आपको क्या पता होना चाहिए आउटर और इनर कब बनता है, या एक लो स्पिन और हाई स्पिन हमें पता होना चाहिए, लो स्पिन हाई स्पिन, ठीक है। और ये एक आउटर कब बनता है, आउटर वाला ऑक्टाहेड्रल कब बनता है, इंटर वाला कब बनता है, इनर वाला। देखो आपके पास जो आएंगी लिगेंड्स आएंगी, अगर भाई बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग लिगेंड है, स्ट्रॉन्ग लिगेंड है जैसे सीओ है, ठीक है। अब यहाँ पे आपको मिल भी जाएंगे अगर कॉम्प्लेक्सेस मिले तो हमें, ठीक है, नहीं होगी तो अभी एक्सप्लेन कर देंगे, या मान ही लेते हैं एक बार आपको एक्सप्लेन कर देते हैं। मान लीजिए सीओ एक क्या है, मान लीजिए क्या है ही, सीओ एक स्ट्रॉन्ग लिगेंड है, ठीक है, स्ट्रॉन्ग है, तो वो बच्चों हमेशा क्या करा देती है, इलेक्ट्रॉन्स की पेयरिंग करवा देती है। क्या करा देती है, पेयरिंग करा देती है, और अंदर वाली जगह क्या करवा देगी, एक दो कमरा खाली छुड़वा देगी, ठीक है, डी के लिए। तो स्ट्रॉन्ग फील्ड क्या बनवा देती है बच्चों, इनर जो कॉम्प्लेक्स है वो बनवा देती है, और जो वीक फील्ड होगी जैसे सीएल हो गई या आपके पास ब्रोमीन हो गई, आयोडीन हो गई, ये क्या बनवा देंगी, ये बनवाएंगी आउटर वाला, क्योंकि वो पेयरिंग नहीं करवा सकती, वो पेयरिंग नहीं करवा पाएंगी, तो इसी वजह से वो क्या बनवाएंगी आपके लिए, वो बनाएंगी आउटर वाला बनाएंगी, मतलब sp3d2 बनेगा, ठीक है। अब इनको ढंग से एक्सप्लेन करेंगे। जैसे मान लीजिए यही वाला कॉम्प्लेक्स मान लेते हैं, CONH3, CONH3। यहाँ पे एक चीज आप समझेंगे बच्चों, कोबाल्ट अगर, कोबाल्ट अगर किसमें है, प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट में है, प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट में है, तो नाइट्रोजन कंटेनिंग और ऑक्सीजन कंटेनिंग लिगेंड्स भी उसके लिए क्या रहती हैं, स्ट्रॉन्ग रहती हैं। वैसे अमोनिया एक वीक फील्ड लिगेंड है और पानी भी एक वीक फील्ड लिगेंड है, पर अगर जो कोबाल्ट है, सिर्फ ये कोबाल्ट के लिए ध्यान से सुनना, अगर कोबाल्ट है प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट में है तो अमोनिया वहां पे as a strong field ligand के जैसे बिहेव करेगी। क्या आपके दिमाग में ये बात घुस गई है बच्चों? किसके जैसे बिहेव करने वाली है, स्ट्रॉन्ग फील्ड के जैसे बिहेव करने वाला है। ये पॉइंट नोट कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है। बच्चे बहुत फंस जाते हैं क्योंकि अमोनिया उनको यूं समझ में नहीं आता कब इसको वीक लेना कब स्ट्रॉन्ग लेना है। कोबाल्ट थ्री वाले में, और किसी में नहीं लेना, क्योंकि निकल थ्री प्लस तो बनाता नहीं है, बात समझ गए ना, ना कॉपर थ्री प्लस बनाता है, तो कोबाल्ट वाले में याद कर लो, और तो आपको कहीं याद रखना ही नहीं, ठीक है। तो क्या किया कि भाई कोबाल्ट थ्री प्लस, कोबाल्ट में आप इलेक्ट्रॉन देखो पहले तो कितना होता है, आयरन के बाद आता है, ठीक है, ये 26 होता है, ये 27 होता है। ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी है भाई, थ्री प्लस, तीन इलेक्ट्रॉन इसको बाहर निकालने पड़ेंगे। वैसे क्या बनाता है ये, three D seven four S two, ठीक है। दो इलेक्ट्रॉन यहाँ से बाहर निकालो, एक इलेक्ट्रॉन यहाँ से, टोटल बच गए, क्योंकि छह ही बचाने थे ना, तीन मतलब बाहर निकालने थे, तो एक दो तीन चार इलेक्ट्रॉन कितने हैं बच्चों, छह इसके पास इलेक्ट्रॉन बचे हुए हैं। मैंने कहा यहाँ अमोनिया एज अ किसके जैसे बिहेव करने वाली है, स्ट्रॉन्ग फील्ड के जैसे बिहेव करने वाली है। अमोनिया को कितने कमरे खाली चाहिए, छह। अमोनिया को छह कमरे खाली चाहिए, ठीक है। अब देखो क्या किया हमने, ये चीज थी कि भाई एक तो पहले ही पेयर था, अब इस एक इलेक्ट्रॉन को उठा के इसमें उठा के पेयर करा दो, उठा के यहाँ रख दिया, ये खाली हो गया होगा, ठीक है भाई, ये उठा के यहाँ पेयर करा दिया। फिर इस वाले इलेक्ट्रॉन को उठा के यहाँ पेयर करा दो, ये उठा के यहाँ पेयर हो गया, छह इलेक्ट्रॉन हो गए और ये अपने तीन ऑर्बिटल हो गए, ये दो खाली हैं। अब यही तो बोल रहे थे strong field ligand inner complex बनवाएगी, तो ये डी टू इसका यूज होगा और एक एस यूज हो जाएगा और ये तीन पी के यूज हो जाएंगे, ठीक है, ऐसे बनता है। फिर यही हाई स्पिन और लो स्पिन में होता है बच्चों। हाई स्पिन देखो कब बनता है, मान लीजिए यहाँ पे तो वैसे ये सीएफटी में मुझे बताना चाहिए, पर यही आप इन बातों को ध्यान से समझो। अगर आपके पास क्या है, एक स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड है, वैसे डी ऑर्बिटल ऐसे होता है भाई, अपने पास इसमें पांच ऑर्बिटल होते हैं। जैसे ही यहाँ पे लिगेंड आती है, क्या आती है बच्चों, लिगेंड यहाँ पे आती है, तो पहले तो उनको लगता है कि भाई आ, मतलब सेम उनको स्ट्रेंथ महसूस होगी सबकी। मान लीजिए हम कहीं खड़े हैं, पांच छह बच्चे खड़े हैं, ध्यान से समझना, पांच छह बच्चे कोई एक साथ झुंड बना के खड़े हैं, कोई वहां पे मतलब ऐसा दूर से ऐसा लग रहा है कि भाई कोई डरावनी सी चीज आ रही है, बात समझ में आ गई, तो सारे एक साथ घबराएंगे एक जैसे, ठीक है। तो एक साथ घबराने का मतलब क्या है कि भाई क्योंकि ऑर्बिटल के पास लिगेंड आ रही हैं तो उनको थोड़ी रिपल्शन महसूस होगी, क्योंकि इलेक्ट्रॉन के पास इलेक्ट्रॉन आता है तो रिपल्शन महसूस होती है, तो ये अपनी एनर्जी बढ़ा लेते हैं लगभग बराबर पांचों के पांचों ऑर्बिटल, ठीक है, पांचों के पांचों, ठीक है। फिर क्या है, अब यूं नहीं पता, मान लीजिए पांच बच्चे खड़े थे, अब उनमें से वो किसकी तरफ, वो जो भी अजीब सी जो चीज वहां से आ रही थी वो किसकी तरफ गई है वो डिपेंड करता है, और ज्यादा रिपल्शन तो फिर उसी को फील होगी और दूसरे वाले क्या हो जाएंगे, रिलैक्स हो जाएंगे, हो हम तो बच गए, है कि नहीं है। तो यही तो सीएफटी में आपने देखा था कि भाई क्या होता है कि भाई तीन ऑर्बिटल तो रह जाते हैं नीचे और दो ऑर्बिटल की एनर्जी बढ़ जाती है, क्योंकि इन्हीं की तरफ से लिगेंड आ रही थी, इसी वजह से इनको ज्यादा क्या फील हो रहा था, एनर्जी मतलब जो डिसबैलेंस जो हो जाता है एकदम से, रिपल्शन बहुत ज्यादा फील हो रही थी, ठीक है। और जो आए तो ये नीचे से थे, ये जो एनर्जी का जो ये बैलेंस है ना बच्चों, जो एक साथ बढ़ी थी, इसको बेरी सेंटर बोलते हैं। क्या बोलते हैं? बेरी सेंटर। क्योंकि एक बार तो सारी ऊपर गए थे ना, सबको ही डर लगा था एक बारी तो। फिर जो स्प्लिटिंग हुई है, यहाँ पे क्या हो जाता है बच्चों, ये वाले आपके कौन से होते हैं, एक D X Y, D Y Z और डी जेड एक्स, ठीक है ना, ये बचते हैं। यहाँ पे D X square minus Y square और डी जेड स्क्वायर, यहाँ पे ये बचते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे क्या है, मान लीजिए स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड है बच्चों, ध्यान से सुनो, स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड है तो वो स्प्लिटिंग बहुत ज्यादा कराता है। क्या स्प्लिटिंग बहुत ज्यादा कराता है? ये एनर्जी, ये डिफरेंस बहुत ज्यादा होगा, स्प्लिटिंग बहुत ज्यादा कराएगा। तो मान लो एक ऑर्बिट मतलब यहाँ पे है और ये वाले यहाँ पे हैं, तीन वाले तो यहाँ पे और दो ऑर्बिटल यहाँ पे बैठे हैं, एनर्जी में डिफरेंस बहुत ज्यादा है क्योंकि स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड ऐसा कराती है। तो अब क्या होगा, मान लीजिए आपको इलेक्ट्रॉन भरने होंगे, ठीक है, तो आप क्या करोगे, इलेक्ट्रॉन की फिलिंग यही करोगे पहले, क्योंकि आपको यहाँ जाने के लिए बहुत ज्यादा एनर्जी की जरूरत है और इतनी आपके पास नहीं है। बात समझ में आ गई ना, इतनी एनर्जी आपके पास नहीं है कि आप इतनी ऊपर चढ़ के जाओ। तो अगर स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड होती है तो नीचे ही क्या होना शुरू हो जाती है, पेयरिंग होना शुरू हो जाती है, तब भी स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड होगी तो जो एनर्जी होती है स्प्लिटिंग एनर्जी वो बहुत ज्यादा है और पेयरिंग एनर्जी क्या है बच्चों, बहुत कम है। तो इसी वजह से पेयर होना स्टार्ट हो जाता है, क्योंकि एक तो एक रूम आपको बहुत ऊपर जाके आपको पड़ रहा है पांच हजार का, ठीक है, एक वैसे ही आपको शेयर करना पड़ रहा है और वहां मिल रहा है आपको दो तीन हजार का, आप वही तो लोगे, कोई बात नहीं हम शेयर कर लेंगे, ऐसा ही तो है ना। तो यहाँ पेयरिंग एनर्जी कम है, मतलब रेट कम था, ऊपर बहुत ज्यादा था, तो जो कम होगा भाई वही तो यूज करेगा एनर्जी, हम पैसा क्यों दें, तो जो कम होगी हम वही तो जाएंगे ना। तो स्ट्रॉन्ग फील्ड में क्या बनता है, ये लो स्पिन है बच्चों, ये क्या है, लो स्पिन है। कैसे हैं, लो स्पिन है, ठीक है। और अगर हाई स्पिन होगा, हाई स्पिन वाले में क्या होगा, हाई स्पिन वाला यहाँ ना रह के मतलब वीक फील्ड होगी और वो सिर्फ यहीं तक होगा, मतलब एक यहाँ पे कमरा मिल रहा था ढाई हजार का, यहाँ मिल रहा तीन हजार का, यहाँ भाई पांच सौ रुपए का ही तो फर्क है, ज्यादा एनर्जी भी नहीं लगने वाली, और मैं फटाफट यहाँ पे पहुंच जाऊंगा और मुझे पेयर नहीं करना पड़ेगा किसी के साथ, अकेला रहूंगा। तो यहाँ पे फिर क्या हो जाता है भाई, स्प्लिटिंग एनर्जी कम है, पेयरिंग एनर्जी ज्यादा है, ठीक है, तो इलेक्ट्रॉन यहाँ पहुंच जाता है, ठीक है, फिर वो पेयर नहीं कराता, तो वो बनता है फिर हाई स्पिन, ये बनता है लो स्पिन। नीचे अगर इलेक्ट्रॉन रह जाए तो लो स्पिन, ऊपर चला जाए तो हाई स्पिन। ये सीएफटी में होता है बच्चों, किसमें होता है, सीएफटी में होता है। तो शायद कुछ कुछ बातें आपको समझ में आई होंगी। मैग्नेटिक प्रॉपर्टी आपको पता है ना कैसे निकालनी है, जितने अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन हो वो निकालो, और मान लीजिए दो इलेक्ट्रॉन आए हैं अनपेयर्ड, ठीक है, उनको उसको 2.8 कर दो, बस वैसे ही आपको क्या निकालना होता है, आपको उससे निकालना है उसकी जो मैग्नेटिक मोमेंट होगी वो, ठीक है। अब यहाँ पे आपको एक चीज बहुत अच्छे से ध्यान रखनी है, एक तो निकल, मतलब एक मिनट अभी लिखते हैं, ये एक्सेप्शन है और आपसे पूछा गया था पेपर में, कॉपर NH3 फोर टाइम्स और यहाँ पे है टू पॉजिटिव। समझ में आ गई बात? अब अपना जो कॉपर होता है बच्चों वो होता है आ, वैसे तो D ten four S one, दो पॉजिटिव मतलब दो इलेक्ट्रॉन बाहर निकालने पड़ेंगे, एक यहाँ से निकाल दो एक यहाँ से, डी नाइन हो गया। ऑर्बिटल कैसे बनाओगे? ऑर्बिटल बनाओगे एक दो तीन चार, बन गई ना, नाइन इलेक्ट्रॉन यहाँ फिल कर दो, मतलब एक ही कैसा रहने वाला है आपके पास, ये एक इलेक्ट्रॉन यहाँ अकेला रहने वाला है, ठीक। इसके बाद फिर अपने पास क्या होता है बच्चों, एस ऑर्बिटल होता है यहाँ पे, फिर पी वाले होते हैं, ठीक है, ऐसे ही होता है। पर यहाँ होता क्या है कि ये जो एस वाला इलेक्ट्रॉन है ये जंप करा के यहाँ भेज दिया जाता है पी वाले में, तो यहाँ पे जो हाइब्रिडाइजेशन होती है वो D S P two use होता है, डी एस पी टू, मतलब ये स्क्वायर प्लेन बनाता है, ठीक है। वैसे ऐसा आपने कहीं देखा नहीं है कि भाई ऐसे इलेक्ट्रॉन को यहाँ कहीं भेज दिया गया है, नहीं तो आपको लगता है कि भाई ये एस पी थ्री होनी चाहिए थी, पर ये टेट्राहेड्रल नहीं होता, इस इलेक्ट्रॉन को यहाँ जंप करा दिया जाता है, ये एक्सेप्शन है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अब कुछ आप एक मतलब बातें समझेंगे, बहुत ध्यान से समझेंगे। ऑक्सीडेशन स्टेट तो आप सबको निकालनी आती ही होगी और ये सारी चीजें मतलब आपको आनी चाहिए, क्वेश्चन मतलब आता है पेपर में और बहुत आसान आता है। अब देखो स्प्लिटिंग कैसे बताया कि भाई नीचे तीन इलेक्ट्रॉन रह गए, ये है ऑक्टाहेड्रल स्प्लिटिंग है बच्चों, टेट्राहेड्रल में उल्टा होता है, वो भी ध्यान रखेंगे। और टेट्राहेड्रल में ध्यान रखिए हमेशा हाई स्पिन ही बनता है, क्योंकि वहां इतनी एनर्जी नहीं होती। टेट्राहेड्रल में ऐसे ब्रेकडाउन होता है, दो तो नीचे रहते हैं, तीन ऊपर चले जाते हैं, ठीक है, अपने ऑक्टाहेड्रल से उल्टा। यहाँ ये एनर्जी में ज्यादा डिफरेंस नहीं होता, ठीक है। तो हमेशा क्या बनेगा इलेक्ट्रॉन, अगर मान लीजिए मुझे चार इलेक्ट्रॉन भरने हैं, चार इलेक्ट्रॉन भरने हैं टेट्राहेड्रल वाले में, तो दो यहाँ भर दिए, तीसरा और चौथा, ठीक है। ये मतलब हमेशा हाई स्पिन ही बनता है अपने किसमें, टेट्राहेड्रल में। अगर यहाँ पे ऐसा होता भाई एनर्जी में बहुत ज्यादा डिफरेंस है और मुझे चार इलेक्ट्रॉन भरने होते, यहाँ पे तीन है ना, ये हम ऑक्टाहेड्रल की बात कर रहे हैं, चार इलेक्ट्रॉन भरने होते और ये है अपना कैसे वाला स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड आई है, क्या आई है, स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड। तो क्या होगी, यहाँ पे एनर्जी बहुत ज्यादा होगी तो यहाँ ऊपर कौन नहीं जाएगा, है ना, तो यहाँ पे एक दो तीन और चार इलेक्ट्रॉन यही रहना पसंद करेगा, ठीक है। तब तक इसकी मजबूरी ना हो जाए, मान लीजिए कंप्लीट फील्ड हो गया, छह हो गए, सातवां इलेक्ट्रॉन तो यहीं जाना पड़ेगा। अब मान लीजिए कहीं आप कहीं गए हैं पहाड़ों में, केदारनाथ, ठीक है, अब वहां पे थोड़ी और ऊपर जाके आपको, क्योंकि इतनी बाहर ठंड में तो आप रह नहीं सकते, कमरा थोड़ा ऊपर जाके थोड़ा महंगा मिल रहा होगा तो आप ले ही लेंगे ना, तो यही वाला काम यहाँ पे हो जाता है। स्ट्रॉन्ग फील्ड वाले में तब तक नीचे वाले नहीं भरते तो ऊपर कोई जाना पसंद नहीं करता है, ठीक है, भले ही उनको पेयरिंग करानी पड़े, ठीक है, समझ में आ गई। और जो चीज कम होती है इलेक्ट्रॉन वही जाएगा, जैसे यहाँ पेयरिंग एनर्जी कम थी इलेक्ट्रॉन यही रहे, रहेगा, ठीक है। तो ये चीज़ आपको बिल्कुल अच्छे से ध्यान रखनी है। फिर यहाँ पे स्प्लिटिंग का आप एनर्जी की वैल्यूज देखेंगे, ऊपर कितने गए हैं, दो आपके ऑर्बिटल गए हैं, नीचे कितने रहे हैं, तीन वाले। तो ये जो एनर्जी डिफरेंस आता है, ऊपर आता है बच्चों 0.6 और नीचे रहता है 0.4, और ये होता माइनस में, क्योंकि नीचे वाला मतलब स्टेबल हुआ है, ऊपर वाला रिपेल होके ऊपर गया है। नीचे वाला स्टेबल होने का मतलब वो एनर्जी रिलीज कर रहा है, और तब भी सिस्टम से एनर्जी बाहर निकलती है, अपने थर्मोडायनेमिक्स में उसको नेगेटिव साइन से दिखाते हैं। अच्छा एक बात और बताएं, देखो इनकी एनर्जी बराबर है, वैसे एनर्जी बराबर बिल्कुल सेंटर में ही रहे हैं, ये कुछ ज्यादा नहीं हुआ, एक की उतनी प्लस है, एक की उतनी ही माइनस में है। कैसे, देखो ये दो ऑर्बिटल हैं, कहीं भूल जाते हैं भाई ऊपर वाले की 0.6 थी या नीचे वाले की 0.6 थी, ये 0.6 है ना, दो ऑर्बिटल हैं, इनकी मल्टीप्लाई कर दो या सिर्फ एक मिनट के लिए इसको 6 मान लो, कितने हो जाएंगे 12। ये चार हैं, चार है और तीन ऑर्बिटल हैं, चार इंटू तीन ये भी कितनी है 12, ये प्लस बारह एनर्जी है, माइनस बारह एनर्जी है। देखो बात समझ में आई आपको या नहीं आई है, बताओ मुझे, सोच समझ के बताओ, आ गई या नहीं आ गई। अब आपको एनर्जी आपसे वो निकलवाएगा, आपको लिगेंड दे देगा भाई ये स्ट्रॉन्ग है ये वीक है। अच्छा कौन कौन सी स्ट्रॉन्ग है वो देख लो, एक बार ही लिख देते हैं, यहाँ पे मिलनी चाहिए थी वैसे तो हमें, एक मिनट, ये वाली, ठीक है, ये सीरीज स्पेक्ट्रोकेमिकल सीरीज जिसको बोलते हैं, सबसे वीक अपनी आई है, सबसे स्ट्रॉन्ग सीओ है, फिर सीएन है। देखो यहाँ तक जो है ना, ये इसके बाद जो सारी हैं मतलब एन एच थ्री और ये पीछे वाली सारी, ये वीक फील्ड हैं सारी की सारी, ठीक है, कैसी हैं, वीक फील्ड हैं, और ये अपनी कैसी हैं, ये स्ट्रॉन्ग फील्ड हैं। बात समझ में आ रही है, ये कैसे में आ जाती हैं, स्ट्रॉन्ग फील्ड में आ जाती हैं, ठीक है। तो आपको ये चीज़ ध्यान रखनी है। पर मैंने बता दिया था कि भाई अगर यहाँ पे कोबाल्ट थ्री पॉजिटिव में है तो वो हमेशा किसके जैसे बिहेव करने वाला है, उसमें जो अमोनिया तक और पानी तक, ये जो ऑक्सीजन कंटेनिंग नाइट्रोजन कंटेनिंग जितनी लिगेंड है वो किसके जैसे बिहेव करने वाली हैं, स्ट्रॉन्ग फील्ड के जैसे बिहेव करने वाली हैं, ठीक है। आपको एनर्जी बाहर निकालनी है, कैसे निकालनी है, मतलब <laughs> आपको एनर्जी आप कैलकुलेट करनी है बच्चों, बाहर नहीं निकालनी, ठीक है। मान लीजिए डी फोर कॉन्फ़िगरेशन आपको दे रखी है, क्या दे रखी है, डी फोर कॉन्फ़िगरेशन, और आपको लो स्पिन में है वो, ये किसमें है, लो स्पिन में है, इसकी एनर्जी निकालनी है। लो स्पिन में है भाई, दो ऑर्बिटल ऊपर होते हैं, नीचे तीन होते हैं, चार इलेक्ट्रॉन भरने, एक दो तीन और ये चार, ठीक है। लो स्पिन तो यही होता, हाई स्पिन होता तो ऊपर भेजते। अब एक की कितनी एनर्जी है नीचे वाले एक इलेक्ट्रॉन की, माइनस जीरो पॉइंट फोर, या सीधा फोर मान लिया करो, आपकी मर्जी है, ठीक है। फिर देख लेना उसने किस तरीके से दे रखी है। तो ये कितना हो गया, माइनस जीरो पॉइंट फोर, कितने इलेक्ट्रॉन है अपने पास, ये चार हो गए, ठीक है। ये कितनी हो जाएगी आपके पास टोटल एनर्जी, ये हो जाएगी चार, चार चौक सोलह होगी ना, और ये पॉइंट है तो वन पॉइंट सिक्स, और किसमें, माइनस में, ठीक है। बात समझ में आ गई। अगर यही फोर ये हाई स्पिन होता तो यहाँ ना हो के एक इलेक्ट्रॉन यहाँ जाता, अब कितनी एनर्जी होती भाई, नीचे की तो जीरो पॉइंट फोर, ठीक है, ऊपर की 0.6, ठीक है, ऐसा ही है। अब देखो ये कितनी हो जाएगी 12, आप इसको 1.2 लिख लो अभी माइनस के 1.2 हो गई, ठीक है, और ये कितनी होगी 0.6, ये प्लस में है, टोटल बच कितनी गई, ये माइनस की 0.6 बच गई, क्योंकि ये माइनस वन पॉइंट टू है, ज़्यादा है, ये 0.6 है, आपस में कट जाएगी, सिर्फ माइनस ज़ीरो पॉइंट सिक्स वैल्यू बच जाएगी। ऐसे आपको एनर्जी क्या है कैलकुलेट करनी है। और नीचे वाले बच्चों जो आपके पास मतलब फोर डी के और फाइव डी के जो एलिमेंट्स हैं वो हमेशा लो स्पिन ही बनाएंगे। क्या बनाएंगे, लो स्पिन ही। इतनी बातें समझ में आ गई बच्चों? तो ये कुछ आपको चीजें ध्यान रखनी है। अगर जो डेल्टा नोट है, ठीक है, जो एनर्जी है, स्प्लिटिंग एनर्जी बहुत ज्यादा है, स्प्लिटिंग एनर्जी बहुत ज्यादा है, तो पेयरिंग एनर्जी ये अगर ज्यादा है, पेयरिंग एनर्जी कम होगी, तो यहाँ पे क्या बनेगा, ये बहुत ज्यादा है स्प्लिटिंग एनर्जी, फिर ऐसे देखो स्प्लिटिंग एनर्जी बहुत ज्यादा है, इलेक्ट्रॉन कहाँ रहना पसंद करेगा, नीचे, लो स्पिन बनेगा। और ऐसा कौन कर सकता है, स्ट्रॉन्ग फील्ड। अगर वीक फील्ड होगा बच्चों तो जो पेयरिंग एनर्जी होगी वो ज्यादा होगी और जो डेल्टा नोट होगी वो कम होगी, यहाँ पे बनेगा हाई स्पिन। ये क्वेश्चन पूछे गए हैं, ध्यान रखेंगे, ठीक है। फिर जो डेल्टा टी होता है बच्चों, मतलब स्प्लिटिंग एनर्जी ऑफ टेट्राहेड्रल, वो किसके बराबर होती है, फोर बाई नाइन ऑफ किसका, अपना एनर्जी ऑफ अपना ऑक्टाहेड्रल, फोर बाई नाइन, ठीक है। ये कुछ चीजें आपको ध्यान रखनी है। और ये स्प्लिटिंग या two by five, three by five इस हिसाब से भी दे सकता है, या फिर जो 0.4 और 0.6 करके जो हमने याद किया है। और मेरे हिसाब से आपको तरीका मतलब याद हो गया होगा कि कैसे आपको वो चीज़ ध्यान रखनी है, ठीक है। फिर आपको ये एक दो चीज़ें ध्यान रखनी है बच्चों की। ईडीटीए जैसे मैंने बताया था पानी साफ करने के लिए यूज़ किया जाता है, ये वाला पोर्शन एक बार आप पढ़ लेंगे बच्चों, ठीक है, बुक से भी, जो अपनी एनसीईआरटी है ट्वेल्थ की, वहां से जो यूजेस है यहाँ से कई बार पूछे गए हैं। जैसे भाई जो अपनी फोटोग्राफिक जो फिल्म होती है उसमें क्या चीज़ यूज़ की जाती है भाई, जैसे उसमें क्या है AgBr को यूज़ किया जाता है और वहाँ कॉम्प्लेक्स ये बन जाता है AgS2O3 twice और थ्री नेगेटिव, ठीक है। या फिर आपके पास जो कैटलिस्ट है विल्किंसन कैटलिस्ट है जो हाइड्रोजनेशन ऑफ एल्कीन करता है, वहाँ पे कौन सा ट्रांजिशन एलिमेंट है, रोडियम वहाँ पे होता है, RH जिसको आप बोलते हो, ठीक है। फिर और तो मैंने बता दिया था भाई सा, साइनो या अपना जो B12 है, ठीक है ना, साइनो कोबालामिन जो है उसमें अपना कोबाल्ट प्रेजेंट होता है, ठीक है। ये सब कुछ, या अपना कार्बोक्सी पेप्टाइडेज है, इसमें शायद जिंक यूज होता है, एक बार चेक कर लेना आप, ठीक है। इन्होंने लिखा तो नहीं हुआ पर मेरे हिसाब से यहाँ जिंक यूज होता है, ठीक है। और EDTA वाला भी बता दिया। और एक ये कैंसर वाली दवाई कौन सी है, सिस प्लेटिन ये है। और ये क्वेश्चन अपना जो ये वाला पेपर है टीजीटी वाला, वहां ये पूछी जाती है ये बातें, ठीक है। और पूछने को तो पीजीटी वाले भी कुछ कम नहीं है आजकल, ठीक है। और टीजीटी वाले में कई क्वेश्चन मुश्किल आ जाते हैं कंपैरिजन टू पीजीटी वाले के।
ठीक है, ये चीज़ भी आप नोटिस करेंगे तब आप पेपर देखेंगे, ठीक है, सारे तो नहीं, कुछ कुछ। अब यहाँ पे एक आपको टर्म सिंबल निकालना आना चाहिए बच्चों, क्या है टर्म सिंबल, वो कैसे निकाली जाती है भाई? आप एक तो लिखते हैं एल की वैल्यू, ठीक है, क्या लिखते हैं, एल लिखते हैं, फिर यहाँ स्पिन मल्टीप्लिसिटी होती है और नीचे जे की वैल्यू होती है। देखो अब मान लीजिए आपको कॉन्फ़िगरेशन दे दी डी टू, क्या दे रखी है बच्चों, डी टू। और डी टू कैसे भरोगे आप, इलेक्ट्रॉन ऐसे भरते हो कि भाई यहाँ पे ये एक, ये दो, अच्छा दो ही तो भरने थे, मैं भी आपको ऑर्बिटल ये बना लेने हैं और एक इलेक्ट्रॉन और दो इलेक्ट्रॉन। आप कैसे लिखते हो भाई, ये प्लस टू है, ये प्लस वन है, जीरो है, माइनस वन है, माइनस टू है, ठीक है। आप क्या करते हो कि इनकी वैल्यू आपको ऐड करनी है बच्चों, सिंपल, दो ही इलेक्ट्रॉन है ना यहाँ पे, इनकी वैल्यू ऐड करो, ये क्या हो गया प्लस टू प्लस वन, तो ये क्या हो गया थ्री हो गया। तो यहाँ पे जो आपकी एल की वैल्यू आई है वो कितनी आई है, थ्री आई है। और थ्री किसके लिए होता है, देखो एस मतलब जीरो, फिर पी डी और फिर अपना होता है एफ। यहाँ पे वन होती है, यहाँ पे टू होती है, ये थ्री होता है। तो यहाँ पे एफ आया, फिर स्पिन मल्टीप्लिसिटी, स्पिन मल्टीप्लिसिटी यहाँ पे क्या हो जाएगा भाई, दो इलेक्ट्रॉन है ना, हाफ इसकी हो गई, हाफ इसकी, मतलब क्या हो गई वन हो गई, और इसको निकाले जाते हैं, ये स्पिन आई है सिर्फ, मुझे मल्टीप्लिसिटी चाहिए, टू एस प्लस वन करके निकाली जाती है। ये कितना हो जाएगा, वन आई है ना वैल्यू, ये वन प्लस में वन, ये टू प्लस वन कितना हो गया थ्री आ गई, तो ये कितनी हो गई थ्री एफ हो गया है, ठीक है। अब मेरी बात ध्यान से सुनो, जे की वैल्यू दो तरीके से निकाली जाती, अगर, अगर लेस देन हाफ फील्ड है, लेस देन हाफ फील्ड है तो एल माइनस एस करके वैल्यू निकाली जाती है, किससे, एल माइनस एस, और मोर देन हाफ फील्ड है तो एल प्लस एस करके निकाली जाती है। अब यहाँ लेस देन हाफ फील्ड है, कैसे निकाल दोगे, एल की वैल्यू कितनी है बच्चों अपनी तीन, और अपनी एस, सिर्फ एस की वैल्यू, बात समझ रहे हो ना, सिर्फ एस की वैल्यू यहाँ पे कितनी है अपनी वन है, तो यहाँ वैल्यू कितनी आ जाएगी टू, तो ये एफ थ्री और ये नीचे क्या आ जाएगा टू यहाँ पे आ जाएगा। बोलो बात समझ में आ गई। फिर एक आपने कभी ओरेगल डायग्राम पढ़ा होगा बीएससी में, याद है? बोलो, नहीं याद है तो कुछ कुछ आपको ध्यान रखना है बच्चों। कैसे याद रखना है, एक आपके पास डी वन, एक आपके पास कॉन्फ़िगरेशन डी सिक्स और एक कॉन्फ़िगरेशन बच्चों डी नाइन और डी फोर, ठीक है। ये कॉन्फ़िगरेशन, इनका जो ओरेगल डायग्राम होता है वो कुछ ऐसे होता है, अभी ध्यान से देखते जाना, ये इतना अच्छे स्टाइल में मैंने बना दिया है। तो यहाँ पे ये होता है टी टू जी, और अगर टेट्राहेड्रल होती है ना बच्चों ज्योमेट्री किसी की, तो वहां जी नहीं लगाया जाता है, जिराडिन नहीं लगाया जाता, वो सिमेट्री के लिए लगाया जाता है जो कि टेट्राहेड्रल में नहीं होती है। अगर क्या होगा टेट्राहेड्रल तो सिर्फ टी टू लिखोगे और ऊपर लिख दोगे बच्चों आप ई जी, ठीक है। यहाँ पे इसका उल्टे, इस ई जी को नीचे उतार लाओ, ये ई जी और यहाँ लिख दो टी टू जी। देखो अब ध्यान से, ये ओरेकल डायग्राम पता है किसका है, डी वन डी सिक्स, ये होंगे ऑक्टाहेड्रल में ये दोनों, और डी नाइन और ये डी फोर ये हो जाएंगे अपने टेट्राहेड्रल में। उसका ये साइड वाला ओरेकल डायग्राम है, ये साइड वाला। मतलब आपसे यूं पूछा जाए भाई डी सिक्स में जो लोवेस्ट टर्म है वो कौन सी है, लेस एनर्जी किसकी है, ई जी की है या टी टू जी की है, तो आपको पता होना चाहिए टी टू जी की है। और ये भी ध्यान रखना ऑक्टाहेड्रल में पूछी गई है कि टेट्राहेड्रल में। जैसे यूं पूछा भाई डी नाइन का टेट्राहेड्रल में लोवेस्ट टर्म बताओ कौन सी होगी एनर्जी की, तो टी, टी टू है, जी नहीं लगेगा टेट्राहेड्रल में। और ये किसकी हो जाती है भाई, इसका उ-, उल्टा कर लो, इसका उल्टा कर लो कि ये हो जाएगा डी नाइन डी फोर तो ऑक्टाहेड्रल, और ये अपना उल्टा वन और सिक्स वाला टेट्राहेड्रल, ठीक है। मतलब यूं पूछे डी नाइन कॉन्फ़िगरेशन है और वो ऑक्टाहेड्रल में है, तो उसकी लोवेस्ट एनर्जी टर्म कौन सी है, टी टू जी है या ई जी है, तो आप बता दो कि भाई ई जी यहाँ पे होती है, ठीक है। फिर एक और बात है बच्चों, वो भी देखो, ठीक है, थोड़ी जगह चाहिए, ठीक है, यहाँ पे देखो, ध्यान से देखना। एक और होता है क्योंकि अपने पास और भी तो रहती हैं, कौन सी, एक तो D seven configuration, D seven, ओहो डी कौन सी है, सेवन है, और एक कौन सी है, डी टू है, ठीक है। सत्ताईस से आप ध्यान रख सकते हो, सत्ताईस या बहत्तर, कुछ भी आपकी जो आपका मन करे उस हिसाब से। और फिर एक कॉन्फ़िगरेशन है डी थ्री और डी एट, इनका ओरेकल डायग्राम में क्या है, अब थोड़ा सा मतलब ये आपको अलग लग सकता है कि भाई पता नहीं क्या ही बना दिया है, पर ऐसा कुछ है नहीं, बहुत नॉर्मल ही है। एक मिनट इसको साफ करते हैं पहले। यहाँ क्या होता है बच्चों, यहाँ कुछ एक तो आपको ये लाइन ऊपर दिखाई पड़ती है, ये होती है आपकी टी टू, सॉरी टी टू नहीं, टी वन जी की, किसकी, टी वन जी की, यहाँ भी ये ऊपर रहेगा टी वन जी, ठीक है। फिर आपके पास जो आएगा, और ये टर्म यहाँ पे आती है बच्चों पी के लिए, ठीक है ना। आपको जो याद करना है मैं बताऊंगी आपको क्या याद रखना है, सारे याद करने की जरूरत नहीं है। एक टर्म जाती है बच्चों यहाँ नीचे, जो यहाँ होती है टी वन जी, ठीक है। फिर एक टर्म बिल्कुल यहाँ से ऊपर जाती है, ठीक है, ए बिल्कुल ऊपर, ये अपना होता है ए टू जी, ठीक है। एक यहाँ बीच में रह जाती है, ठीक है, ये अपना, अपना होता है टी टू जी।
T one G, T two G, T one G और यहाँ ऊपर होता है अपने पास ए टू जी। इसको भी कुछ बना लो, ये अपना ए टू जी हो गया, ये अपना टी टू जी हो गया और ये अपना टी वन जी हो गया। ध्यान से देखना अभी, क्योंकि यहाँ आपसे क्या पूछा जाएगा भाई, आपके पास है डी टू कॉन्फ़िगरेशन, उसकी लोवेस्ट एनर्जी टर्म बताओ कौन सी है, तो आपको याद होना चाहिए टी वन जी है, ठीक है। और ये ऑक्टाहेड्रल है। अब ध्यान से देखो, उसने पूछ लिया, क्वेश्चन ये था डी थ्री वाला, डी थ्री कॉन्फ़िगरेशन थी, क्या थी? डी थ्री कॉन्फ़िगरेशन थी, लोवेस्ट एनर्जी स्टेट बताओ कौन सी है, कौन सी है? ए टू जी। ये ऑक्टाहेड्रल है क्योंकि जो यहाँ टेट्राहेड्रल था वो इस साइड अपोजिट में आके क्या है, टेट्राहेड्रल, मतलब ये अगर टेट्राहेड्रल है तो इधर ऑक्टाहेड्रल है, ये अगर ऑक्टाहेड्रल है तो इधर के लिए कौन हो जाएंगे, टेट्राहेड्रल। और लोवेस्ट और हाईएस्ट टर्म याद रखनी, बीच वालों का आपको कोई लेना देना नहीं है, ठीक है। याद रखोगे कि नहीं रखोगे, ठीक है। मतलब कि अगर ये वाली जो एनर्जी होगी, ये तो लोवेस्ट एनर्जी है, स्टेट है बस। अगर यूं पूछ लिया जाए भाई यहाँ से यहाँ तक जाएंगे, मतलब ए टू जी से टी वन जी तक, तो यहाँ सबसे ज्यादा एनर्जी लगेगी, फिर कहाँ पे लगेगी, ये ए टू जी से टी वन जी, और सबसे एनर्जी कम लगेगी ए टू जी से टी टू जी पे। ये भी पूछा जा सकता है, ठीक है, कि भाई ट्रांजिशन के लिए सबसे ज्यादा एनर्जी किस में लग रही है और सबसे कम एनर्जी किस में लग रही है, ठीक है। तो ये टर्म आपको ध्यान होनी चाहिए कि पहले टी वन जी आता है, फिर टी टू जी, फिर टी वन जी। देखो ये तो नॉर्मल सा ही है, टी वन जी फिर टी टू जी, फिर से टी वन जी, फिर आ रहा है ए टू जी, ठीक है। बोलो बात समझ में आ गई कि आपको नहीं आ गई? फिर एक क्वेश्चन और था बच्चों कि अपने जो क्या होता है अपने पास प्लेटिनम का एक ऐसे कॉम्प्लेक्स है प्लेटिनम और भाई एन एच थ्री है ट्वाइस और सी एल टू है, इसके सिस और ट्रांस को पहचानने के लिए कौन सा टेस्ट यूज किया जाता है, ठीक है। कुर्नकोव टेस्ट उसको बोला जाता है, मुझे पता नहीं बोलना आया कि नहीं, आप पढ़ लेना, ठीक है, ठीक ही बोला शायद, कुर्नकोव टेस्ट इसको बोला जाता है, ठीक है। और इसमें थायोयूरिया यूज किया जाता है बच्चों, क्या यूज किया जाता है, थायोयूरिया, मतलब टी यू उसको बोला जाता है, थायोयूरिया आप उसको बोलते हो, ठीक है। बात समझ में आ गई? तो ये कुछ चीजें आपको ध्यान रखनी है। फिर हम कर लेते हैं क्वेश्चन, ठीक है, एक मिनट। देखो, the complex ion which has no d electron in the centre atom, किसके में, मतलब सेंटर जो मेटल है उसमें डी में इलेक्ट्रॉन है ही नहीं। इसमें देखो कितने हैं, ओ फोर नेगेटिव, मतलब कि, अ, ऑक्सीडेशन स्टेट है एम एन की प्लस सेवन, एम एन में होते ही सात इलेक्ट्रॉन है बच्चों, क्योंकि कैसे लास्ट वाले, क्योंकि वैलेंस इलेक्ट्रॉन ही बाहर निकाल सकते हैं ना हम, क्योंकि ये होता है D five four S two, दो इसके और पांच इसके, सात इलेक्ट्रॉन बाहर निकाल दिए तो एम एन में जीरो इलेक्ट्रॉन है। ये देखो ये कौन सा मतलब आइसोमेरिज्म शो कर रहा है, यहाँ बी आर है और नीचे वाले में एस ओ फोर है, आयनाइजेशन आइसोमेरिज्म, ठीक है। फिर देखो in the lanthanoid the spin contribution S, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, एस ऑर्बिटल कंट्रीब्यूशन एल मतलब couple together give a new quantum number J, जो मैंने बताया था। इनमें से कौन सा मतलब यूज होगा किसके लिए, when the shell is more than half filled, more than half filled के लिए एल प्लस एस यूज करते हो, लेस के लिए L minus S. The spin only magnetic moment strong ligand of D six ion, strong field ligand है और मैग्नेटिक मोमेंट निकालनी है। देखो, और ये जिसको डी ब्लॉक वाला जिसने पढ़ा है ना बच्चों, क्योंकि कई कंसेप्ट यहाँ पे भी आपको यूं लगेगा कि भाई यहाँ पे कलर वाला नहीं आया, कलर वाला मैंने डी में पढ़ लिया है ना, तो इसी वजह से फिर आप यूं कहोगे दीदी ने हमें नहीं बताया, तो ऐसा मत समझना, डी में हमने पढ़ लिया, बार बार पढ़ने की कोई जरूरत नहीं है। तो ये कितने हो गए बच्चों, डी सिक्स भरने और स्ट्रॉन्ग फील्ड है, स्ट्रॉन्ग फील्ड मतलब पेयरिंग कराएगा, क्या कराएगा, पेयरिंग। अच्छा okay, the spin only magnetic moment strong ligand, आपको स्प्लिटिंग भी तो करानी पड़ेगी, स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड है, दो ऊपर चली जाएंगी, ये तीन नीचे, तीनों मतलब छह के छह इलेक्ट्रॉन नीचे, सारी क्या हो गई बच्चों यहाँ पे पेयर हो गई, क्या एक भी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, तो मैग्नेटिक मोमेंट क्या होगी, जीरो। अब ये आपको यहाँ से ध्यान रखना है, सिर्फ यही क्वेश्चन और यहीं से कंसेप्ट आपका क्लियर हो जाएगा। जो स्टेप वाइज कांस्टेंट लिखे जाते हैं बच्चों COORDINATION COMPOUND के लिए, तो वो कैसे लिखी जाती है, वो भाई जैसे एक रिएक्शन लिख दी जाएगी, भाई कॉपर है, अमोनिया फोर टाइम्स है, तो वो भाई ब्रेक डाउन हो करके यहाँ से कॉपर और अमोनिया भाई एक बाहर निकल जाएगी और यहाँ पे तीन बच जाएंगे, तो इसका के वन कॉन्स्टेंट होगा, फिर दूसरी रिएक्शन लिखेंगे के टू हो जाएगा, के थ्री हो जाएगा। तो ऑल ओवर जो मतलब जो बीटा जो कांस्टेंट है स्टेप स्टेप वाइज जो और ओवरऑल स्टेबिलिटी कांस्टेंट है वो कैसे लिखा जाता है, K one into K two into K three into K four, मतलब जितने भी स्टेप होंगे उनकी मल्टीप्लाई कर दी जाती है। The number of unpaired electron in the square planar ion are platinum. देखो वैसे तो जो स्क्वायर प्लेनर होता है ना बच्चों, इनका जो अपना मैग्नेटिक मोमेंट रहता है, मतलब उनका मैक्सिमम टाइम जीरो निकलता है। देखो अभी कैसे, अपना प्लेटिनम की कॉन्फ़िगरेशन बताओ, डी में होते हैं नाइन और एस में होता है वन, ये चार है, चार नेगेटिव, प्लेटिनम पे कितने और दो नेगेटिव यहाँ पे है, ठीक है। ऐड नहीं करना कि चार नेगेटिव और फिर दो नेगेटिव, चार नेगेटिव कैसे बता रहे हैं, क्योंकि एक सीएन पे एक नेगेटिव होता है। इस दो नेगेटिव आने का मतलब पता है क्या बच्चों, यहाँ से कोई पॉजिटिव गया हुआ है, मतलब वो शो कर रहा था पॉजिटिव चार्ज। जैसे हम एच टू एस ओ फोर को जानते हैं भाई, यहाँ दो नेगेटिव आने का मतलब है यहाँ से कोई पॉजिटिव गया हुआ है, उसकी जगह थी वो, वही शो करेगा उसको। तो, तो इसको तो हटा दो, टोटल चार नेगेटिव थे, दो नेगेटिव तो वो मेटल शो करेगा, दूसरे वाला दो बच गया तो वो प्लेटिनम का है। यहाँ से एक इलेक्ट्रॉन यहाँ से बाहर निकालो और एक यहाँ से, ठीक है, दो इलेक्ट्रॉन, तो अब बच गए कितने, आठ।
ठीक है, ये ठीक बनाए हैं, बोलो। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, ठीक है। और सी एन कैसी है, स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड है। सी एन कैसी है, स्ट्रॉन्ग फील्ड, एक उठा के यहाँ पे आ जाएगा, कोई भी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं है, जीरो है। ये लिगेंड्स भी देखनी है, वो पेयरिंग कराएंगे स्ट्रॉन्ग फील्ड। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, बहुत ध्यान से समझिएगा। Which of the following is the correct order of the wavelength of absorption in the visible region? जितनी स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड होगी, ठीक है, उतनी ज्यादा एनर्जी होगी। एनर्जी और वेवलेंथ एक दूसरे का उल्टा होते हैं। अब स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड देख लो कौन सी है, NO2 है सबसे ज्यादा, फिर है अमोनिया और सबसे वीक है पानी, ठीक है। जो जितनी ज्यादा स्प्लिटिंग कराएगा उतनी ज्यादा एनर्जी, ठीक है, और वेवलेंथ उसकी उतनी कम। NO2 की सबसे कम वेवलेंथ, फिर NH3 की, और सबसे ज्यादा किसकी हो जाएगी, H2 की। आंसर भी यही है, ठीक है। आपको इसकी शेप बतानी है, मैंने एक्सेप्शन आपको पढ़ा दिया था, कौन सी थी, स्क्वायर प्लेनर, ठीक है। वो लास्ट में इलेक्ट्रॉन नहीं बच रहा था जिसको फिर पीछे बिल्कुल पी वाले में धकेल दिया था, स्क्वायर प्लेनर, ठीक है। इनमें से हाईएस्ट मैग्नेटिक मोमेंट बतानी है किसकी है, ठीक है। अब देखो जो स्ट्रॉन्ग फील्ड वाले होते हैं ना बच्चों, उनको पहले ही काट दो, क्योंकि वो सबको पेयर करा देगा। सबका निकाल के नहीं देखना भाई इसमें कितने इलेक्ट्रॉन है, जहां जहां स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड है ना उसको काट दो, क्योंकि वो सबका पेयर करा देगा, अनपेयर तो छोड़ेगा ही नहीं। ये भी वीक फील्ड है और ये भी वीक फील्ड है, इनमें देख लेते हैं। अब आयरन में आपका होता है ये 26, कोबाल्ट होता है 27, ठीक है। इनमें देख लेते हैं भाई 27 वाले में एक बारी, और दोनों पे ही तीन नेगेटिव, मतलब दोनों के तीन तीन इलेक्ट्रॉन जाने वाले हैं, ठीक है। ये होता है अपने पास डी सेवन और फोर एस टू, तीन इलेक्ट्रॉन बाहर निकालो, दो यहाँ से एक यहाँ से, छह छह आएंगे ना, तो अपने पास कैसे भरे जाएंगे, एक दो तीन चार पाँच और ये छः, चार अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है। डी सिक्स इधर देखेंगे अब 26 वाले में, अब ये होता है D six four S two, दो यहाँ से और पांच यहाँ से बाहर निकाल देंगे, मतलब पांच यहाँ से कह रहे हैं, दो यहाँ से एक यहाँ से, तीन बच जाएंगे कितने, पांच, मतलब पांचों के पांचों क्या हैं, अनपेयर्ड यहाँ पे क्या है बच्चों, इलेक्ट्रॉन है, तो ज्यादा मैग्नेटिक मोमेंट इसकी होगी, क्योंकि पांच मतलब पांच पॉइंट कितनी आ जाएगी, आठ, और यहाँ पे चार ही हैं तो फोर पॉइंट एट होगी। Which of the following complex show linkage isomerism? अब देखो बाइडेंटेट लिगेंड मतलब एम्बिडेंटेट लिगेंड कहाँ पे है, NO2 ही है, N से भी डोनेट कर सकता है, O से भी, तो यहीं पे होगा। How many ions produced from the complexes, इसमें से कितने होंगे, एक तो ये पूरा कॉम्प्लेक्स देगा आयन, एक ये और दो Cl के तीन, ये आंसर हो गया। इनमें से देखो which of the following does not exist, देखो जो भी किसी कोई भी नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन जिसने भी अचीव कर रखी है ना वो स्टेबल है। बात समझ गए? जैसे आप इसमें निकालोगे तो 36 इलेक्ट्रॉन है, इसने नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन अचीव कर ली, पर इसमें आप निकालोगे ना बच्चों, इसमें है 38, ये कोई अपनी नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन मतलब एटॉमिक नंबर नहीं है, तो ये स्टेबल नहीं होगा। और जो भी मतलब पूरे कैलकुलेट करके लाओगे ना, कैलकुलेट जैसे कैसे भाई सी आर है, सी आर होता है अपना क्रोमियम वाला चौबीस, चौबीस इलेक्ट्रॉन है, ये छह लिगेंड है, एक लिगेंड दो इलेक्ट्रॉन देती है, छह कितने दे देंगी बारह, ये कितना हो गया चार दो छः और ये तीन, ठीक है। ऐसे आपको इलेक्ट्रॉन निकालने टोटल, और जो भी किसको मतलब इलेक्ट्रॉन जिसके मैच कर जाएं अपनी नोबल गैसेस से वो स्टेबल है, इसका मैच कर नहीं रहा तो ये एग्जिस्ट नहीं करेगा।